Welcome friends, simple तीन स्टेप प्रोसेस, सिंपल तीन स्टेप प्रोसेस। हर एक चीज को कॉम्प्लिकेट करते हुए आए हैं हम। manifestation कैसे होती है, हर उसमें भी हम थोड़ी बहुत कॉम्प्लिकेशन कर देते हैं। ये खाना कैसे बनाते हैं उसमें भी हम चीजें कॉम्प्लिकेट करते हैं। कोई भी चीज करना है हम उसको कॉम्प्लिकेट करते हैं, क्योंकि हमारा जो माइंड है वो विश्वास नहीं कर सकता कि कुछ चीजें इतनी सिंपल है। और वो आज तीन स्टेप प्रोसेस में बताऊंगा कि कैसे आप अपनी जो तीन स्टेप प्रोसेस से आप अपनी नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव बिलीफ्स को आप निकाल दो। अब ये प्रोसेस ऑफ कोर्स टाइम लगता है, इसमें प्रैक्टिस लगती है, कंटिन्यूअस प्रैक्टिस लगती है। अब आपका जो माइंड है और आपकी जो बॉडी है वो दोनों मिलकर सारी की सारी नेगेटिव एनर्जी स्टोर करते हैं। स्पेशली आपकी जो आपकी जो बॉडी है उसमें सारी के सारे इमोशंस फंस जाते हैं। अब वो फंसने के कारण क्या होता है, आप चाहते हो कि आप कोई चीज मैनिफेस्ट करो, आप चाहते हो कि आप एक पॉजिटिव चीज मैनिफेस्ट करो, बट आपका चार्ज तो नेगेटिव है। अब जब आपका चार्ज नेगेटिव है, जब आपकी बॉडी में जो जो वेसल आप यूज कर रहे हो उसमें ही जंक लगी हुई है, तो आप यहां पर नहीं जाओगे, आप यहां पर जाओगे, नेगेटिव के पास जाओगे। तो याद रखना कि आपकी बॉडी में वो नेगेटिव एनर्जी स्टोर्ड है, उसको रिलीज करना बहुत जरूरी है। आपको क्यों लगता है कि योगा, हाथा योगा इतनी पुरानी प्रैक्टिस है और आज तक चलती हुई आ रही है, उसकी क्या क्या रीजन क्या है? योगा का सिंपल मीनिंग है यूनियन क्रिएट करना, माइंड और बॉडी का यूनियन क्रिएट करना। अब वो चीज को हमेशा याद रखिए, माइंड और बॉडी का यूनियन क्रिएट करना है। एक बहुत ही पुरानी manifestation टेक्निक है जहां पर आप सोचते हो सन और मून मिलकर साथ आ रहे हैं। अब सन क्या है और मून क्या है, वो दोनों एक तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। एक रिप्रेजेंट करता है बॉडी, एक रिप्रेजेंट करता है आपकी आपका माइंड। अब जब आप दोनों को एक दूसरे को मिलकर देखते हो तो आपको लगता है कि वो यूनियन क्रिएट हो रहा है। तो वही सेम यूनियन आप इधर क्रिएट कर रहे हो। योगा में क्या हो रहा है, जैसे ही आप वो स्ट्रेचेस कर रहे हो, आप बॉडी के साथ तो मूवमेंट क्रिएट कर ही रहे हो, बट आपका माइंड आपका माइंड वहां पर जा रहा है, आपका माइंड वहां पर होना बहुत जरूरी है। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। अगर कोई कभी भी आप योगा करते हो तो आपका माइंड और बॉडी को दोनों को साथ में मिलकर काम करना जरूरी है। इसका मतलब यह है कि अगर आप कोई योगा पोज कर रहे हो, ये नहीं सोच रहे कि मुझे आगे चल के क्या करना है, इस योगा क्लास के बाद क्या करूंगा, या इस स्ट्रेच के बाद क्या करूंगा, यार यहां पर बहुत ज्यादा पेन हो रहा है या ये हो रहा है। आपकी सिर्फ और सिर्फ ब्रीदिंग और आपका फोकस्ड अटेंशन वहां पर होना चाहिए। तो अब बात करते हैं वो तीन स्टेप प्रोसेस के बारे में। देखो, एक सिंपल चीज है, पूरे दिन में एनालाइज कीजिए कि आपकी बिलीफ्स क्या है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं शॉपिंग करने जाता हूं और मुझे लगता है कि ये टी शर्ट बहुत अच्छी लग रही है और मैं उठाकर अपने शॉपिंग बैग में डालने वाला था, बट मेरे माइंड में बिलीफ आती कि नहीं नहीं नहीं, मैं ये नहीं खरीद सकता और मैंने बहुत पैसे खर्च किए पिछले महीने, तो मेरे को अभी पैसे संभाल के रखना चाहिए, या मेरे क्रेडिट कार्ड बिल बहुत ज़्यादा है, मुझे ये करना चाहिए, या मुझे वो लोन चुकाना चाहिए। अब वो सारी की सारी चीज़ें वैलिड है, आपकी रियलिटी में वैलिड है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको वो शॉपिंग करनी चाहिए, मैं सिंपली ये बोल रहा हूं कि आपको उसको रंगे हाथों पकड़ा है, पकड़ना है, उस बिलीफ को, उस थॉट को, और उसको आपको पकड़ना है पूरे कंपैशन के साथ। तो इसको हम बोलते हैं अवेयरनेस। आपको अपनी पूरी अवेयरनेस, आपको पूरा ध्यान लेकर आना है आपके डेली डेली एक्शंस में। ये सोचिए कि फॉर एग्जाम्पल मैं वीडियो बनाने लगा, <clears throat> वीडियो बनाने से पहले मैंने ये सोचा कि मैं पूरे रात तक क्यों वेट किया ये वीडियो बनाने से पहले, मेरे पास सुबह का भी टाइम था, मैंने क्यों नहीं बनाया। तो उससे मेरे को अपनी खुद की एक बिलीफ के बारे में पता चला कि मैं कुछ चीजों को टालता रहता हूं। अब वो मैं पहले से ही जानता था, बट एज एन एग्जाम्पल आप देख सकते हो, आप अपने आप को एनालाइज करना है, हर एक थॉट को एनालाइज करना है, हर एक एक्शन को एनालाइज करना है। तो पहली चीज है कि आपको अवेयरनेस लेके आनी है, एक एक थॉट को एनालाइज करना है। अब जैसे ही वो negative thought, negative belief, negative कोई भी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको आपके सामने दिखता है, उसको सिंपली आपको फील करना है। इसका मतलब यह है कि जैसे ही आपकी अवेयरनेस आ गई वहां पर कि अच्छा मुझे गुस्सा आ रहा है, मुझे गुस्सा इसलिए आ रहा है क्योंकि वो मुझे गिफ्ट देने वाला था बट उसने मुझे गिफ्ट दिया नहीं, या दिवाली पे उन लोगों ने मुझे बहुत छोटा गिफ्ट दिया और मैंने उनको बहुत बड़ा गिफ्ट दिया, और फिर वो एनालाइज करके आपकी अवेयरनेस तो आ गई है, अब आप उस गुस्से को फील करते हो एज अ थर्ड पर्सन। अब ये जो स्टेप है इसको एक्सप्लेन करना मुश्किल है क्योंकि हर एक पर्सन इस चीज को अलग तरीके से एक्सपीरियंस करता है। अगर मैं आपको टेक्निक बता दूं जो मेरे लिए काम करती है तो वो एक टेक्निक हो जाएगी। अब आप वही टेक्निक को ढूंढते रहोगे और आप कभी भी ये चीज फील नहीं कर पाओगे। तो सिंपल आप याद रखिए कि जैसे ही आपकी बॉडी में कुछ सेंसेशन आपको मिलती है, कोई भी अब नेगेटिव थॉट की, उस सेंसेशन को फील कीजिए, थॉट को जाने दीजिए, थॉट्स को मत आने दीजिए। आपने एनालाइज किया, उसके बाद आपको सिर्फ और सिर्फ उस बॉडी को फील करना है, उस पर एनालाइज करना है। तो अब क्या कर रहे हो यहां पर, आप एक मिनी योगा चालू कर रहे हो। वो मिनी योगा में आप अपना माइंड तो लेकर आ रहे हो अवेयरनेस के थ्रू, दूसरी चीज आप अपनी बॉडी भी लेकर आ रहे हो। ये हो गया फील। अब इसके बाद आप सोचो कि आप इसको कैसे चेंज करना चाहते हो, पॉजिटिवली या नेगेटिवली। सोचिए कि कैसे उसको आप बदल दोगे, कैसे आप बदल सकते हो, उसके बारे में सोचिए।
तो सिंपल तीन स्टेप प्रोसेस है दोस्तों, इसको कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो को मैं शॉर्ट इसलिए रख रहा हूं ताकि आप बार बार इसको आप देख पाओ, इसको एनालाइज कर पाओ। अगर आप इसको करते रहोगे प्रैक्टिस सिंपली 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 तीस दिनों तक, तो आप देखिए कि आपकी लाइफ कहां से कहां पहुंच जाएगी। और मैं जानता हूं कि आपको लग रहा है कि ये बहुत ही सिंपल चीजें हैं, हम ये करते रहते हैं, बट ये स्टेप फॉलो करिए और देखिए कैसा ड्रास्टिक चेंज आता है आपकी लाइफ में। manifestions होने लग जाएंगी, पॉजिटिव रिजल्ट्स आने लग जाएंगे, लोग आपको गिफ्ट देने लग जाएंगे, आपकी लाइफ में अबंडेंस क्रिएट होगी, आपके एग्जाम पास होंगे, जो चीजें आप चाहते हो वो क्रिएट होने लग जाएगी। हालांकि कई बार कुछ नेगेटिव चीजें होंगी, अब वो नेगेटिव चीजें इसलिए हो रही हैं ताकि आप उसको एनालाइज कर पाओ, इस स्टेप को वापस दोहरा पाओ। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। कई बार नेगेटिव चीजें हमारी लाइफ में होती है ताकि हमको ये प्रोसेस, हम ये प्रोसेस फॉलो कर पाए। ये प्रोसेस फॉलो करोगे और फिर आपको वापस एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वापस कोई नेगेटिव थॉट आएगी, वापस आप प्रोसेस फॉलो करोगे। ये साइकिल चलती रहेगी जब तक आपकी सारी की सारी negative thoughts, negative beliefs, negative emotions आपकी बॉडी से निकल नहीं जाते। सो, दोस्तों अभी के लिए इतना ही। Thank you very much. आपके कमेंट्स आते हैं, मैं बहुत ज़्यादा अप्रिशिएटिव हूँ, बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ, बहुत ज़्यादा प्यार आता है। सो, अगर आप चाहते हो कि मैं आने वाले टाइम पे कोई नए टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पोस्ट कीजिए। आने वाले टाइम पे मैं एक और क्लास लेकर आऊँगा, मास्टर क्लास लेके आऊँगा, ताकि मैं मेरे ख्याल से तीन या चार घंटे की कंटिन्यूस क्लास होगी जिसमें मैं इन चीज़ों को एक्सप्लेन कर पाऊँ, या फिर डे सीरीज होगी, एक दिन एक घंटा, दूसरे दिन दूसरा दो नेक्स्ट घंटा, ऐसे करके कंटिन्यूस क्लासेस होगी। मैं सोच रहा हूँ ये क्रिएट करूँ। आप बताइए आपके पास क्या सजेशंस है और मैं उसके अकॉर्डिंगली कोई डिसीजन लूँगा। So thank you everyone and I love you all.